जम्म कश्मीर के सोपिया जिले में 45 वर्ष से अधिक उम्रे के सभी लोगों को कोलोना वैक्सिन की पहली डोज लगा दी गई है जिला स्वास्त विभाग के अनुसार ऐसा करने वाला शोपिया देश का दूसरा और कश्मीर का पहला जिला बन गया है अधिकारियों का कहना है कि टार्गेट ग्रूप में से 78,769 लोगों को पहली डोज दी जा चुकी है स्वास्त विभाग के ओर से 70 वैक्सिनेशन सेंटर अस्थापित किये गए हैं जहां हर दिन करीब 100 से 150 लोग को वैक्सीन दी गई अधिकारियों का मानना है कि सोप्याम के अबादी 2011 जनगर्ना के अनुसार 2.6 लाग से बढ़कर 3 लाग हो गई है अधिकारियों ने बताया कि यहां वैक्सीन की कमी नहीं है इसलिए टीका करन को और भी तेजी से आगे बढ़ाया जा सकता है इस कारे में अंगनवारी कारेकलताओं ने भी बड़ी भूमी का निभाई और घर घर जाकर लोगों को वैक्सीन लगवानी के लिए प्रेदित किया शोप्याम में इस अभ्यान की सुर्वात मार्च में हुई थी और अब ये जिला दूसरे जिलों के लिए प्रेदिना है